दोस्तों, महाभारत में वैसे तो बहुत सारे प्रेम कहानियों का वर्णन किया गया है, लेकिन महाभारत में अर्जुन और सुभद्रा की प्रेम कहानी को सबसे अनोखी प्रेम कहानी माना जाता है, क्योंकि दोनों चचेरे भाई बहन होने के बावजूद भी कृष्ण की अनुमति से दोनों ने भागकर प्रेम विवाह किया था। लेकिन हमें से ज्यादातर लोगों को सिर्फ इतना ही पता है कि द्रौपदी अर्जुन और पांडवों की इकलौती पत्नी थी और बहुत ही कम लोगों को ये पता है कि द्रौपदी के अलावा भी अर्जुन के तीन और पत्नियां थे, जिसका नाम है ullupi, chitrangada और subhadra. subhadra भगवान कृष्ण की बहन थी और अर्जुन अपने चारों पत्नियों में से सबसे ज्यादा प्रेम सुभद्रा से करता था, क्योंकि अर्जुन ने सुभद्रा से प्रेम विवाह किया था। द्रौपदी भले ही अर्जुन की पहली पत्नी थी, लेकिन अर्जुन ने द्रौपदी को स्वयंवर में जीतकर हासिल किया था, जबकि सुभद्रा के साथ अर्जुन ने कृष्ण की अनुमति से भागकर प्रेम विवाह किया था। लेकिन जब हम महाभारत को टीवी पर या फिर फिल्मों में देखते हैं, तब उसमें द्रौपदी की कहानी तो बहुत ही अच्छे से दिखाया जाता है, लेकिन सुभद्रा की पूरी कहानी अभी भी बहुत ही कम लोगों को पता है। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम कृष्ण की बहन और अर्जुन की सबसे फेवरेट पत्नी सुभद्रा की पूरी कहानी जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, सुभद्रा महाभारत की एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पात्र है, क्योंकि वो भगवान कृष्ण की बहन, अर्जुन की पत्नी और abhimanyu की मां थी। देवकी के अलावा भगवान कृष्ण के पिता वासुदेव के पांच और पत्नियां थे, जिसका नाम है पौरवी, रोहिणी, भद्रा, मदिरा और बारिका देवी। भगवान कृष्ण देवकी का संतान था, जबकि balram और सुभद्रा रोहिणी के संतान थे। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि देवकी और रोहिणी दोनों ही सगी बहन थी। सुभद्रा वासुदेव की एकलौती बेटी थी और उसका जन्म तब हुआ था जब कृष्ण ने कंस का वध करके वासुदेव और देवकी को कारागार से रिहा किया था, और इसीलिए सुभद्रा भगवान कृष्ण और balram से बहुत ही छोटी थी। अगर बात करें कृष्ण, balram, subhadra, अर्जुन और बाकी पांडवों के रिलेशनशिप के बारे में, तो वे सारे ही चचेरे भाई बहन थे, क्योंकि पांडवों की मां kunti भगवान कृष्ण के पिता वासुदेव की बहन थी और इसीलिए हम महाभारत में भगवान कृष्ण के द्वारा kunti को बुआ कहते हुए देखते हैं। महाभारत के अनुसार पांचों पांडवों में से अर्जुन और कृष्ण के बीच में सबसे ज्यादा घनिष्ठता होता है और इसीलिए जब एक बार भगवान कृष्ण अर्जुन को द्वारिका बुलाते हैं, तब वहीं पर अर्जुन और सुभद्रा की मुलाकात होती है और सुभद्रा दिखने में इतनी सुंदर होती है कि अर्जुन सुभद्रा को देखते ही उससे प्रेम कर बैठता है और इसीलिए भगवान कृष्ण अर्जुन को देखते ही समझ जाते हैं कि अर्जुन को सुभद्रा से प्रेम हो चुका है और इसीलिए मौका पाते ही भगवान कृष्ण अर्जुन के सामने सुभद्रा का विवाह का प्रस्ताव रख देते हैं। और क्योंकि अर्जुन मन ही मन में सुभद्रा से प्रेम करने लगा था, इसलिए भगवान कृष्ण का प्रस्ताव सुनते ही वो झट से हाँ बोल देता है। लेकिन अर्जुन और सुभद्रा के विवाह में जो सबसे बड़ा अड़चन था वो था balram, क्योंकि उसने पहले ही सुभद्रा का विवाह duryodhan के साथ करने के लिए पक्का कर दिया था।
और इसीलिए कृष्ण भगवान अर्जुन को सलाह देते हैं सुभद्रा का अपहरण करके उससे विवाह करने के लिए। वे अर्जुन से कहते हैं कि सुभद्रा अक्सर रेवदर पर्वत पर जाती है, जहां से तुम उसका अपहरण करके उससे विवाह कर सकते हो। और इसीलिए अर्जुन सुभद्रा का अपहरण करके भागकर उससे प्रेम विवाह कर लेता है। लेकिन दोस्तों ये मान्यता अर्जुन और सुभद्रा के बारे में पौराणिक मान्यता है। आधुनिक मान्यता के अनुसार अर्जुन जब dronacharya के आश्रम में दीक्षा प्राप्त कर रहा होता है, तब वहां पर सुभद्रा का चचेरा भाई गदा भी उसके साथ में दीक्षा प्राप्त कर रहा होता है और वहीं पर गदा सुभद्रा की सुंदरता और उसके गुणों के बारे में अर्जुन के सामने प्रशंसा करने लगते हैं और जिसको सुन सुनकर अर्जुन वहीं से सुभद्रा से प्रेम करने लगता है। और इसीलिए अर्जुन द्वारिका जाकर भगवान कृष्ण के सामने सुभद्रा से विवाह करने का प्रस्ताव रखते हैं, जिस प्रस्ताव को भगवान कृष्ण स्वीकार कर लेते हैं और अर्जुन को सलाह देते हैं उसका अपहरण करके भागकर उससे प्रेम विवाह करने के लिए। और इस तरह से अर्जुन और सुभद्रा के विवाह के संदर्भ में पौराणिक और आधुनिक करके दो अलग अलग मान्यता मौजूद है। लेकिन दोस्तों जब कृष्ण भगवान अर्जुन को सुभद्रा का अपहरण करके भागकर उससे प्रेम विवाह करने का सुझाव देते हैं, तब अर्जुन शुरू में इनकार कर रहा होता है। वो भगवान कृष्ण से कहता है कि भागकर या किसी लड़की का अपहरण करके उससे विवाह करना ये बिल्कुल अनुचित कार्य है, जिसके जवाब में भगवान कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि अगर सुभद्रा तुमसे प्रेम करती है और वो भी तुमसे भागकर विवाह करना चाहती है, तो क्षत्रियों में अपनी दुल्हन का अपहरण करके उससे विवाह करना स्वीकार्य है। और इसीलिए अर्जुन सुभद्रा का अपहरण करके भागकर उससे प्रेम विवाह करता है। तो बस ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो अर्जुन और सुभद्रा के बारे में। आपको वीडियो कैसी लगी अपना ओपिनियन नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।